चलिए आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी मिठाई। 10 मिनट में बिना गैस जलाए बनाएँगे इसको। और रक्षाबंधन पर ये मिठाई बनाएँ, बहुत ही अच्छी एकदम हेल्दी बनती है। बनाने में 10 मिनट लगेंगे और इसमें दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हमें लेने हैं भुने हुए चने। मैंने एक कप भुने हुए चने ले लिए हैं। इसका छिलका नहीं है, अगर छिलके वाले चने हैं तो उसका छिलका उतार लीजिए। और अब हम इन चनों को डाल देते हैं एक मिक्सर जार में। सारे चने इस जार में डाल देते हैं और इसका ढक्कन बंद करके इसको बिल्कुल अच्छे से बारीक इसको पीस के हम तैयार कर लेंगे। एकदम पाउडर बना लिया है हमने इसका। और ये देखिए, और अब हम एक दूसरा मिक्सर जार लिया है, उसमें मैंने आधा कप चीनी डाल दी है और चीनी के साथ ही इसमें डाल देते हैं चार से पाँच हरी इलायची। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसका मिठाई में, एकदम फ्रेश इलायची का। और इसको भी हम बिल्कुल अच्छे से पीस लेते हैं, एकदम चीनी का हम पाउडर बना के तैयार कर लेते हैं इस तरीके से। और ये देखिए, दोनों चीज़ें हमने अच्छे से पीस ली हैं। और अब हम लेते हैं एक मिक्सिंग बाउल बड़ा सा, इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच दूध की मलाई, फ्रेश दूध की मलाई है, इसमें डाल दी है। और इसके ऊपर से हम रखेंगे एक छन्नी। और जो हमने चीनी को पीस के लिया था इसको हम छान लेते हैं इसके ऊपर डाल के। इसमें जो भी चीनी के साबुत कण बचे हैं या इलायची के जो छिलके हैं वो अलग हो जाएँगे। और इस तरीके से इसको छान लिया है। और अब हम चीनी और मलाई को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं एक साथ। ये सारी चीज़ें बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गई हैं और ये देखिए एकदम क्रीमी सा इसका टेक्सचर हो गया है और ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो अब हम उसके ऊपर से फिर से छन्नी रखेंगे और जो हमने चने पीस के रखे थे भुने हुए इसको भी छान लेते हैं इसके ऊपर डाल के। इस तरीके से छानने से क्या होता है, एकदम बारीक पाउडर मिल जाएगा हमें। इसमें जो भी चने के टुकड़े बचे होंगे वो बिल्कुल अलग हो जाएँगे। तो ये देख सकते हैं जो छोटे-छोटे चने के टुकड़े बचे थे वो बिल्कुल अलग हो गए हैं और इन्हें हम निकाल देंगे। तो इसमें हमने दो चीज़ें डाल दी हैं। अगर आपके पास है तो इसमें आधा कप मिल्क पाउडर डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा एकदम मावे वाला। तो मिल्क पाउडर डालने के बाद इसको हम अच्छे से चम्मच से मिक्स कर लेते हैं एक बार। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है आप इसमें डेसिकेटेड कोकोनट भी डाल सकते हैं। तो अच्छे से हमें इसको हाथों से एकदम इसका डो बना के हमें तैयार करना है। इसमें जो मैंने मलाई डाली थी, अगर आपको कम लग रही है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध डाल सकते हैं। इस तरीके से एकदम एक डो की तरह हमें इसको तैयार करना है। तो आप देख सकते हैं ये मैंने एकदम बढ़िया सा एकदम आटे का जो डो होता है इस तरीके से इसको तैयार कर लिया है। और अब हम इसके दो हिस्से कर लेते हैं इस तरीके से।
इसके दो हिस्से कर लिए हैं और इसे हम एक बोर्ड के ऊपर रखे अच्छे से इसका एक हम रोल बना के तैयार करेंगे। तो आप चाहें तो इसके पेड़े बना सकते हैं, इसके लड्डू बना सकते हैं। मैं इसको इस तरीके से एकदम रोल बना रही हूँ इसका। इसका मैंने ये रोल बना के तैयार कर लिया है अच्छे से। और ये देखिए एकदम बढ़िया सा स्मूथ सा हो गया है। और इसको हम सिलेंडर आकार का बना के तैयार करेंगे। इसमें हम थोड़ा सा बारीक कटे हुए बादाम डाल देते हैं साइड में काट के बारीक, और इसके ऊपर इसको लगा लेंगे बादाम। इस तरीके से बहुत ही अच्छा सुंदर दिखेगा। आप कोई भी मनपसंद अपने ड्राई फ्रूट इसमें लगा सकते हैं। तो ये बिल्कुल हमारा रोल तैयार है। अब हम एक फॉइल पेपर के ऊपर इसको अच्छे से कवर कर देते हैं। इस तरीके से रखने से क्या होता है, इसको एकदम परफेक्ट साइज़ मिलेगा। और इसे हम इस तरीके से अच्छे से इसमें फॉइल पेपर में पैक करके 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। फ्रिज में रखने से ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएगा। 10 मिनट ही रखना है, बस 10 मिनट में ही ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएगा। और ये देखिए 10 मिनट बाद मैंने इसको निकाल लिया है इस तरीके से। तो फॉइल पेपर से हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। बिल्कुल आसानी से निकल जाएगा, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। पहली बार में परफेक्ट ये मिठाई बनके तैयार होगी। इस तरीके से ये देखिए निकाल लिया है मैंने इसको फॉइल पेपर से बाहर। और ये देखिए एकदम बढ़िया सा ये सेट हो गया है। अब हम इसके जो किनारे हैं इनको काट लेते हैं पहले। किनारे काटने से जब हम इसके पीसेस कट करेंगे एकदम बराबर साइज़ के सारे पीसेस काट के तैयार होंगे। तो किनारे तो मैंने काट लिए हैं और अब हम इसके छोटे-छोटे पीसेस काट के तैयार कर लेते हैं। ये देखिए काटने से ही पता चल रहा है कितना बढ़िया एकदम सॉफ्ट ये मिठाई बन के तैयार हुई है, हेल्दी बनी है। ये देखिए इसमें ना घी का यूज़ किया है, ना गैस जलाया है, ना इसमें मावे का यूज़ किया है। एकदम परफेक्ट ये मिठाई बनती है, बहुत हेल्दी बनती है क्योंकि इसमें घी का यूज़ नहीं किया है हमने, तेल का यूज़ कुछ नहीं किया है। आप इसमें अगर चीनी नहीं डालते हैं तो इसकी जगह आप धागे वाली मिश्री डाल सकते हैं, गुड़ डाल सकते हैं। तो ये हमने सारे पीस काट के प्लेट में रख लिए हैं और ये देखिए एक तोड़ के दिखाते हैं, एकदम सॉफ्ट बनी है, मुंह में डालते ही घुल जाएगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।